Hello friends, good morning. Salini home blog में आपका फिर से स्वागत है। दोस्तों, आज हम mix Achar बनाने जा रहे हैं। mix Achar बनाने के लिए क्या करेंगे, यहाँ पे हरी मिर्च, मूली, गाजर और अदरक का यूज करेंगे। क्या करेंगे, सबको अच्छे से धो लेंगे। धोने के बाद बिल्कुल पानी नहीं होना चाहिए। मिर्च के डंठल साइड से थोड़ा सा काट लेंगे ताकि डंठल हट जाए। उसके बाद मिर्च को दो भाग में कर लेंगे, जैसे बीच से काटेंगे। ये आप वीडियो में देख लीजिएगा हम किस तरीके से काटे हैं। फिर क्या करेंगे दोस्तों, आ, मूली ले लेंगे। मूली को भी दो भाग में कट करेंगे। पहले कट करने के बाद अच्छे से छील लेंगे, साफ कर लेंगे और फिर छोटे-छोटे पीस में इसे भी काट लेंगे। सब जितने छोटे-छोटे पीस हो सके उतने छोटे-छोटे आप पीस काट लीजिएगा। बिल्कुल छोटा पीस होना चाहिए। हम वीडियो में आपको देख लीजिए कैसे हम कट किए हैं, छोटे-छोटे पीस इस तरीके से होना चाहिए। अब चलिए आगे क्या करते हैं, गाजर लेते हैं। गाजर आप ज़्यादा मोटापन मत लीजिएगा, पतले पतले गाजर मिल जाए तो आप उसका यूज यहाँ पे कीजिएगा। गाजर को भी अच्छे से दोनों साइड से काट के निकालने के बाद फिर इसके भी छोटे छोटे मूली के अकॉर्डिंग, जैसे मूली हमने काटा है ना, सेम वही प्रोसेस यहाँ पे भी गाजर के साथ कर रहे हैं। छोटे छोटे टुकड़े में इस तरीके से गाजर को भी कट कर लेंगे। बहुत ही टेस्टी और यम्मी अचार बनता है। बिना धूप के हम महीनों तक कैसे स्टोर कर लेंगे इसको, या वीडियो में देखते चलिए। फिर यहाँ हम अदरक का यूज कर रहे हैं। अदरक को छील के छोटे-छोटे पीस में यहाँ कट कर लेते हैं। हम अदरक यहाँ ज़्यादा नहीं यूज कर रहे हैं, बस स्वाद के लिए हमने थोड़ा सा डाल रही हूँ। इसको भी बिल्कुल छोटे-छोटे पीसेज में कट कर लेंगे, पतले-पतले। अब चलिए आगे क्या करते हैं, कुछ इस तरीके से आप देख लीजिए कितना मैंने देखने में अच्छा लग रहा है। आप क्या करते हैं आगे, बिना धूप के हम अचार कैसे बनाएंगे, तो सबसे पहले कढ़ाई गर्म होने के बाद उसमें राई डाल लेंगे, काली राई। उसको क्या करना है, भूनना है थोड़ा सा ना, जब जैसे कोई चीज़ नरम पड़ जाता है सर्दियों में तो थोड़ा सा उसे भून लेंगे। इससे क्या होता है, मिक्सी के जार में जल्दी से मसाला दम भून पिस जाएगा, कोई कच्चापन हमारे अचार में नहीं लगेगा, कोई कच्चापन नहीं रहेगा। फिर क्या करते हैं, मेथी डाल लेते हैं। मेथी डालने के बाद दोस्तों अब आगे देखिए थोड़ा सा सौंफ मैं डाल रही हूँ। सौंफ डालने से क्या होता है, बहुत ही माने अचार का स्वाद बिल्कुल ही बदल जाता है, बहुत माने टेस्टी लगता है। फिर थोड़ा यहाँ मैं जीरा का यूज कर रही हूँ। जीरा आप देख लीजिएगा, आप अपने हिसाब से डाल लीजिएगा। मैं इतना मसाला तो बना रही हूँ पर सारा मसाला मैं अचार में यूज नहीं करूँगी, इसकी आवश्यकता के अनुसार ही मैं डालूँगी। अब यहाँ पे मैं लाल मिर्च डालूँगी। लाल मिर्च भी साबुत मैं डाल रही हूँ, कोई पिसा वगैरह नहीं डाल रही हूँ। अब इसे भी थोड़ा मैं गर्म कर लूँगी, भून लूँगी। देखिए दोस्तों कुछ इस तरीके से।
ये भून के अब रेडी हो चुका है। अब आगे देखिए क्या करते हैं, अब एक मिक्सी के जार में इसे ट्रांसफ़र कर लेंगे। ट्रांसफ़र करने के बाद बिल्कुल महीन इसका पाउडर मसाला बना लेंगे।
बहुत बहुत टाइट ग्लू से चिपकाया चलो उसको तोड़ के देख लो बहुत टाइट ग्लू लगाया देखो थोड़ा मैं तो नहीं है।
चलिए अब ये देखिए, फिर एक से कढ़ाई गरम करने के बाद उसमें तेल डाल लेंगे। तेल में क्या करेंगे, आ, वो होता है ना कलौंजी और अजवाइन दोनों डाल लेंगे। डालने के बाद अब इसमें मिर्च, गाजर, मूली, अदरक जो भी है उसे डाल देंगे। थोड़ा सा भून लेंगे। यहाँ पे बोले ना कि बिना धूप का अचार हम कैसे बनाते, तो आप इस तरीके से बनाइए और देखिए कि महीनों तक माने बिल्कुल ख़राब होने का ये नाम ही नहीं लेगा। अचार ख़त्म हो जाएंगे, सारे फैमिली मिलके एंजॉय कर लेंगे, पर अचार कभी ख़राब इस तरीके से नहीं होगा। अगर इस तरीके से अभी बना भी रहे हैं, अगर धूप है तो आप दिखा सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं है। चलिए थोड़ा सा ढक देते हैं इसे,
करे
बीच बीच में पलटते रहेंगे। अब क्या करते हैं, यहाँ हल्दी डाल लेते हैं कलर के लिए, माने थोड़ा सा कलर ठीक ठाक लगे। चलिए अब इसे चला लूँ मैं थोड़ा।
दादा क्या कर ले। ओके।
और चलिए आगे क्या क्या प्रोसेस है, क्या करूँ।
Yes, yes, dog, dog, yes, yes.
अब नमक डाल लेती हूँ। नमक अपने आप स्वाद के अकॉर्डिंग डाल लीजिएगा।
वो टूटा क्या? मेरा ये टूट गया।
दोस्तों इस तरीके से आप एक बार अचार बनाइए, खाइए, एंजॉय कीजिए। बहुत ही टेस्टी और यम्मी बनता है इस तरीके से। मूली पराठा पूरी जिसके साथ आप इंजॉय करना चाहते हैं कर सकते हैं। चलिए अब मसाला डालते हैं। आपने देखा ना, मैंने पूरा मसाला नहीं डाला, जितनी आवश्यकता होगी उतना ही हम डालेंगे। ये मसाला किसी और अचार में हम यूज कर सकते हैं। अब चलिए चलाते हुए अभी से ये देखिए दोस्तों कुछ इस तरीके से। अगर धूप है तो आप धूप में इसे रख सकते हैं, नहीं है तो कोई दिक्कत नहीं, आप किसी बर्तन में इसे रख के इंजॉय कर सकते हैं।
ये देख, मेरा तो नहीं टूटा। मेरा टूटा है देखो।
ये देखिए दोस्तों कुछ इस तरीके से बनके रेडी हो चुका है।
अरे सही यार, मैं क्या कर दिया?
वीडियो अच्छी लगी तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब, लाइक, शेयर ज़रूर करें। बाय बाय दोस्तों।